Shalom, प्रभु यीशु मसीह के नाम की स्तुति हो। हम आपका स्वागत करते हैं इस सुसमाचार के कार्यक्रम में जिसका संदेश है चुनाव आपका है। हमारी कलीसिया Shalom International Fellowship के पासबान Reverend Dr. Paul Sene आज हमारे साथ प्रभु यीशु मसीह के जीवत वचन को बांटेंगे। हम आशा करते हैं परमेश्वर का जीवत वचन आज आपको छुएगा और प्रभु के करीब लेकर आएगा। आए हम मिलकर परमेश्वर के वचन को सुने और आशीषित पाए।
I can be what the Bible says I can be.
Bible जो कुछ कहती है वह सब मैं बन सकता हूँ।
I can do what the Bible says I can do.
Bible जो कहती है वह सब मैं कर सकता हूँ।
And I can have what the Bible says I can have.
जो कुछ बाइबल कहती है वह मैं प्राप्त कर सकता हूँ।
I declare it.
मैं इसकी घोषणा करता हूँ, इस पर विश्वास करता हूँ और इसे प्राप्त करता हूँ यीशु के नाम में।
I believe it. I receive it in Jesus' name. Now tell yourself, I'm destined to be blessed
मैं आशीषित होने के लिए ठहराया गया हूँ जब मैं वचन के अनुसार चलता हूँ।
when I walk the Word of God. Amen.
आमीन।
So today our title is called Freedom from Fear.
आज का हमारा शीर्षक है भय से स्वतंत्रता।
And you know, fear, every one of us have to go through it.
यह भय हर एक के अंदर होता है।
And doesn't mean that you are super spiritual. Those fears doesn't attack you or don't try to attempt to come into your life.
ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा आत्मिक हैं और यह भय जो बातें हैं ये सब आपके अंदर नहीं आती हैं।
So they will try.
हमारे अंदर आने की कोशिश करती है।
You, it comes and try to affect your marriage. It comes to affect your relationship, affect your, uh, your finances.
वैवाहिक जीवन, रिश्ता, आर्थिक स्थिति सब पर यह प्रभाव डालता है।
But today I want to talk about, uh, I'm going to give you more examples on financial fear.
आज मैं आपको बहुत सारे उदाहरण दूंगा आर्थिक भय के बारे में।
First one, image of fear is all around us. He will try to creep into us. He will try no matter what, he want to destroy you.
भय का स्वरूप हमारे चारों ओर उपस्थित है और वह हमारे अंदर प्रवेश करने की कोशिश करता है और हमें नाश करना चाहता है।
So you write here, A, everything's going to be all right. Number one, the image of fear is around us.
सब कुछ ठीक होने वाला है, आप ऐसा जान लें। और ये जो भय का स्वरूप है ये हमारे अंदर आने की कोशिश करता है।
Okay, you got that. You understand that, right? So you got to be aware. You got to be watchful.
आपको सचेत होना है, जागते रहना है।
So the Bible says what? The enemy prowls around like a roaring lion waiting to devour you.
और बाइबल में लिखा है कि यह जो शैतान है वो गरजते सिंह के समान ढूंढता रहता कि किसको वो खा ले।
So what is he doing? He's waiting to put fear in you so that you will be destroyed.
वह ऐसा चाहता है कि वो भय हमारे अंदर आ जाए और हम नाश हो जाएं।
Number two, fear of financial failure is trying to grip you or grips people's heart.
दूसरी बात है, आर्थिक स्थिति में हानि के बारे में लोगों के अंदर भय आ जाता है और वह उनके हृदय में भर जाता है।
Oh my God. You know, like for example, you save money,
उदाहरण के लिए आप पैसा जमा करते हैं,
you save money for a rainy day.
विपत्ति के समय के लिए आप कुछ पैसे जमा करके रखते हैं
And then you're waiting for some destruction or some failure to come so that this money can be used.
और इंतज़ार रहता है कि कभी कुछ हानि हो जाए या फिर पैसे की ज़रूरत हो तो उन रुपए का हम इस्तेमाल करते हैं,
Or wait for you to get sick so that you can use.
या फिर कभी जब बीमार हो जाते हैं तो भी उसका इस्तेमाल किया जा सकता है,
Or would you want to have a saving for a day of opportunity?
या फिर किसी अवसर के लिए भी हम रुपए जमा करके रखते हैं।
Waiting for dua-duanya, that's one is based on fear and one is based on faith.
एक भय पर निर्भर करता है और दूसरा विश्वास पर निर्भर करता है।
That when God begin to move you, you can use these funds to be a blessing for you.
जब परमेश्वर आपका इस्तेमाल करता है तो आप उन रुपयों को उस समय खर्च कर सकते हो
Or invest to buy a house.
या फिर एक घर खरीद सकते हो।
And God gives you opportunities.
परमेश्वर आपको कई अवसर प्रदान करता है।
Or God tells you this is a good opportunity for you to sow in the kingdom of God. Oh my God. Oh.
या तो परमेश्वर कहेगा कि अच्छा मौका है परमेश्वर के राज्य में बीज बोने के लिए।
I will come back there later on again. We'll stop down here and we'll come back there again. Number three.
और तीसरी बात है,
We must be aggressive to take our stand against financial fear
ये जो आर्थिक भय है इसके विरोध में हमें खड़े होना चाहिए
and believe that everything is going to be all right.
और हमें विश्वास करना है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा।
You know, so many families, you know, they, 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 they love their families, I believe.
बहुत सारे ऐसे परिवार हैं, वो अपने परिवार से प्रेम करते हैं,
And so the, the, they, they work from morning to night, morning to night, no time with the children or the family or the wife or the husband.
सुबह से रात तक वे काम करते हैं और उनके पास समय ही नहीं है बच्चों को देने के लिए या फिर अपने पति को देने या पत्नी को देने।
And then when you ask for some time, you say, I'm making money for us so that we have enough.
थोड़ा समय मांगो तो कहते हैं कि हम सबके लिए तो मैं पैसे कमा रहा हूं,
But that's the wrong way.
लेकिन ये गलत तरीका है।
That's putting trust in you.
If you die, what happens to the family then?
तो ये तो तुम पर भरोसा करने की बात हो गई, तुम मर जाओगे तो तुम्हारे परिवार का क्या होगा?
What happened?
फिर क्या हुआ?
So that is why you need to know that there is a time frame for you to work. There is a time frame for you to give the time with the family and the children.
आपको मालूम होना चाहिए कि काम करने का एक समय है और बाकी समय अपने परिवार को आप दे सकते हैं।
And then, you know, the worst thing is this, the sad is a sad thing that you give time to the family where you don't know what to talk about because all your life you've been over time.
दुख की बात यह है कि आपको जब समय मिलता है परिवार के साथ बिताने के लिए, आपको पता ही नहीं कि क्या बातें करें उनके साथ, क्योंकि जिंदगी भर तो ओवरटाइम करते रहे।
And then you open your mouth, it's only lembur.
मुंह खोलते हैं तो बस बेकार की बातें आती हैं।
So we must aggressively make a stand
इसलिए हमें स्थिर खड़ा होना चाहिए।
against financial fear.
इस आर्थिक भय के विरोध में हमें खड़ा होना है,
And we must know that everything's gonna be all right because the Word of God says so.
क्योंकि हम यह जान लें परमेश्वर के वचन में लिखा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा।
Maybe you are in a disaster. Don't worry. Come back to the Word.
हो सकता है कि आप बहुत ही नाश और विनाश सह रहे होंगे, लेकिन वचन में वापस आएं।
Come back to the principles of the Word of God.
परमेश्वर के वचन के सिद्धांत में आप वापस आ जाएं और परमेश्वर आपको पुनर्स्थापित करेगा।
And God will restore. Like a marriage, God will restore if you come back to the Word.
जैसे वैवाहिक जीवन है, जब वचन में आएंगे तो परमेश्वर उनके जीवन को पुनर्स्थापित करेगा।
You are in a relationship. You must go to the Word that God can restore.
रिश्ता यदि बिगड़ रहा है तो वचन में आओगे तो आपका जो रिश्ता ठीक हो जाएगा।
You want your way, nothing's gonna happen.
अपनी मर्जी से करोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला।
You do your own way, you're gonna destroy the relationship.
यदि खुद की मर्जी से चलोगे तो वो रिश्ता और बिगड़ जाएगा।
Business the same.
और व्यापार भी ऐसा ही है।
What is required of all of those things?
ये सारी बातों के लिए क्या आवश्यकता है?
Faith.
विश्वास।
Faith.
विश्वास।
And you require faith, and faith activated, the same faith that you believe in Jesus Christ is activated in all those situations.
यीशु में विश्वास करने के लिए जो विश्वास आपको जरूरत थी, और वही विश्वास सारे कामों के लिए भी है।
Tell your neighbor, everything's gonna be all right.
अपने पड़ोसी से कहें कि सब कुछ ठीक होने वाला है।
What's gonna be all right? My family's gonna be all right. My children gonna be all right. My finances gonna be all right.
मेरा परिवार ठीक हो जाएगा, मेरे बच्चे ठीक हो जाएंगे, मेरी आर्थिक परिस्थिति ठीक हो जाएगी, हमारे रिश्ते सब ठीक हो जाएंगे, क्योंकि मैं वचन के अनुसार चलने वाला हूं।
My situation gonna be all right. My relationship gonna be all right. Because I'm following the word of God. And if I hold on the word of God, God will honor my word.
यदि मैं वचन पर चलता हूं तो परमेश्वर मेरे वचन का आदर करता है।
But remember, not you finding the word of God to suit you, but you could find the word, the, the word of God.
लेकिन याद रखो,
You got to suit to the word of God.
वचन आपके समान नहीं ढल सकता है, आपको परमेश्वर के वचन के समान ढलना होगा।
Amen. You got that? Number four.
चौथी बात है,
Everything is going to be all right in the household of faith.
विश्वास के घराने में सब कुछ ठीक होने वाला है।
You understand? Everything going to be all right in the household of faith. This is a household of faith.
विश्वास के इस घराने में सारी बातें ठीक होने वाली हैं।
You understand? But now let us make it smaller. Let us make it more uh, focused. Now your household, each household is a household of faith also.
और आपका जो परिवार है, एक एक घराना, वो भी विश्वास का घराना है।
But if just one don't want to stand, it will destroy that faith.
और यदि वो खुद अकेला खड़ा होगा तो विश्वास उसका नाश हो जाएगा।
If the husband and wife don't want to stand in faith, they will destroy their relationship.
यदि पति जो है विश्वास में नहीं खड़ा होना चाहता है तो उस विश्वास को वो नाश कर देगा।
That is why I tell you, you got to first of all pray, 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 pray.
इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि बस प्रार्थना करो, प्रार्थना ही करो
Don't feed fear.
और भयभीत न हो।
Because once you feed fear, there will be trouble in your life.
जब भय को जगह दोगे,
Once you feed fear, there will be trouble in your life.
जब भय को जगह दोगे तो तुम्हारे जीवन में परेशानी आ जाएंगी।
And then be careful. Don't let it into your mouth. When, when your mouth starts speaking, that's it. Fear has overwhelmed you.
सचेत हो जाओ, जब तुम अपने मुंह से भय को बोलने लगोगे तो भय में ही फंस जाओगे।
Because you are putting faith in that fear now.
अब विश्वास के बदले भय को जगह देने लगे हो।
Later, I will give you scriptures to show you all those things, yeah?
कुछ समय बाद मैं पवित्र शास्त्र से वचन दूंगा
So quit living in the house of fear.
और इसलिए भय में जीना छोड़ दो,
Get back into the house of faith.
विश्वास के घराने में आ जाओ,
Get your life back into shape.
अपने जीवन को सुधार लो।
You understand what I'm saying? You got to get your life back.
अपने जीवन को सुधारना है।
Don't be a yo-yo. Sometimes faith, sometimes fear, yo-yo, huh?
आप यो-यो के समान ना बनो, कभी-कभी विश्वास और कभी-कभी भय,
Sometimes mood, sometimes no mood, huh?
कभी मूड रहता है अच्छा, कभी नहीं रहता है।
No wonder your life is like that.
आपका जीवन भी वैसा ही हो जाएगा।
Now change.
आप बदल जाओ,
Throw away the yo-yo
उस योयो को उठाकर फेंक दो,
and get into the house of faith.
अब विश्वास के घराने में आ जाओ।
Amen. You know what you need to do? You need to feed on His word. Feed on the word of God.
आपको परमेश्वर के वचन का अध्ययन करना है।
That's why instead of playing yo-yo, feed on the word of God. Instead of playing games, watch, watch movie and all these things, extra, uh, nothing wrong with all those things, but control.
मैं तो कहूँगा कि खेल कूद में जो समय बिताते हो तो उसके बदले में आप वचन का अध्ययन करो।
Can you imagine you invest more time in the world than in the Word of God?
जरा कल्पना करो कि वचन में आप बहुत समय बिता रहे हो।
Can you do more in the Word and less in the world?
आप वचन में ज़्यादा समय बिताकर संसार के काम में कम समय बिताओ।
Can you? So the more you do, the more the faith will increase. You will be in the household of faith that miracles, signs and wonders, supernatural financial breakthroughs.
जितना ज़्यादा आप वचन में समय बिताओगे, उतने ही ज़्यादा आश्चर्य कर्म, चिन्ह, चमत्कार को आप अपने जीवन में देख सकते हो।
I'm not saying 24 hours read the Word of God. I didn't say that.
मैं नहीं कहता कि 24 घंटा बस वचन खोलकर बैठ जाओ।
I say spend time in the Word.
मैं कहता हूँ कि वचन में समय बिताओ।
In my office, I know how I lean upon the Lord. I practice the Word of God in my life.
और जब दफ्तर में हूँ तो वचन पर निर्भर करता हूँ, प्रभु पर निर्भर करता हूँ, वचन के अनुसार काम करता हूँ
I do the business according to the way of the Lord.
और व्यापार भी परमेश्वर के अनुसार करता हूँ मैं।
Is that the world? No. The Lord is leading me.
क्या यह संसार का काम है? नहीं, परमेश्वर मेरी अगुवाई करता है।
Tell your neighbor, everything's going to be all right.
पड़ोसी से कहो कि सब कुछ ठीक हो जाएगा।
Number five, have no fear of this world.
पांचवी बात है, इस संसार के विषय में भय न खाओ।
Jesus said, I have overcome it.
यीशु ने कहा कि मैंने संसार पर जय पा लिया है,
I've left nothing, absolutely nothing that faith won't overcome.
मैंने कुछ ऐसा नहीं छोड़ रखा है कि विश्वास जीत नहीं सकता।
You understand? It means, it means simple, simple as this. There's nothing that I didn't leave undone.
मतलब कि मैंने कोई काम अधूरा नहीं छोड़ा है।
It means you can overcome it with faith.
इसका मतलब कि विश्वास के द्वारा सब पर आप जय पा सकते हो।
You understand? If you practice, if you use faith, it will overcome.
विश्वास का उपयोग करोगे तो तुम जय पा सकते हो।
You understand? There's nothing that you cannot overcome.
ऐसी कोई बात नहीं है जिसे आप नहीं जीत सकते।
You follow? Now let's look, uh, now B. Okay, B. Uh, let's look at Psalms 34, verse 1 through 4.
भजन संहिता चौंतीस, एक से लेकर चार तक देखेंगे।
I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth.
मैं हर समय यहोवा को धन्य कहा करूँगा, उसकी स्तुति निरंतर मेरे मुख से होती रहेगी।
Wow. This person at all times driving, he's blessing the Lord. He's praising God. He's driving, he's praising God. He's blessing God.
यह व्यक्ति हमेशा परमेश्वर की स्तुति करता है, गाड़ी चलाते समय में भी यहोवा को धन्य कहता है।
Have you woken up with a song in your mouth?
क्या कभी आप अपने मुंह में गीत के साथ उठे हो?
Once in a while?
या कभी-कभी
Not every day, huh?
प्रतिदिन नहीं।
So if you do, if, if, if every day you wake up, wow, song in your mouth, wow, awesome, huh?
प्रतिदिन यदि मुंह में गीत के साथ उठो तो बड़ी अच्छी बात है।
It means, you know, while you are sleeping, you are praising God also.
इसका मतलब कि सोते समय भी आप परमेश्वर की स्तुति कर रहे हो,
Because the spirit is not sleeping.
क्योंकि आत्मा वो जगी रहती है।
So at all times, in everything that we do, we can praise God, we can bless the Lord.
इसका मतलब है कि हम किसी भी काम को करते समय परमेश्वर को धन्य कह सकते हैं।
Number two, my soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad.
मैं यहोवा पर घमंड करूंगा, नम्र लोग यह सुनकर आनंदित होंगे।
You know, the soul, when the Lord say the soul, it means three parts.
जब प्राण का उपयोग किया जाता है तो उसके तीन भाग हैं।
First part is your will.
सबसे पहला आपकी इच्छा शक्ति है,
Second part is your, your emotion.
दूसरा आपकी भावना,
And the third part is your mind.
तीसरा आपका मन है।
Can you imagine?
क्या आप कल्पना कर सकते हैं?
I'm boasting of the Lord through my knowledge, through my understanding,
मैं परमेश्वर को धन्य कहता हूं अपने ज्ञान और अपनी समझ के द्वारा।
my emotions. Oh, my emotion, my will, my character. Oh, is boasting of the Lord.
मेरा मन, मेरी भावना और सब कुछ परमेश्वर की स्तुति करता है।
My will is the most important thing. I surrender to the Lord.
मेरी इच्छा शक्ति सबसे मुख्य है और उसे परमेश्वर के अधीन करता हूं।
Oh, the humble will see, shall hear of it and be glad, because the people of God will see, because it will be reflected through your walk, your lifestyle.
नम्र लोग देख करके आनंदित होंगे, क्योंकि आपके जीवन, आपके चाल चलन के द्वारा यह प्रकट हो जाएगा।
So these are all conditions that God is giving you so that you can become prosperous, that you will move in faith and be prosperous, and fear cannot come in.
तो परमेश्वर इस प्रकार की परिस्थितियां आपको देता है ताकि भय आपके अंदर ना आए और अपने जीवन में आगे बढ़ते जाओ।
And verse 3, oh, magnify the Lord with me and let us exalt his name together.
मेरे साथ यहोवा की बढ़ाई करो और आओ हम मिलकर उसके नाम की स्तुति करें।
You know why? Your household is so important. Your wife, your husband, your children should come together, magnify, so that the household will be a household of faith, that a household will be blessed.
आपका परिवार बहुत मुख्य है। आप एक परिवार होकर परमेश्वर की स्तुति करें ताकि आपका जो परिवार, आपका घराना है, विश्वास का घराना बन जाए।
How many people really do it?
कितने लोग सचमुच ऐसा करते हैं?
And those who do it, they will surely change their lifestyle,
सचमुच जो करते हैं उनका जीवन जो है पूरी तरह बदल जाएगा।
their dressing,
आशीष प्राप्त करेंगे।
their attitude.
उनकी जो विचारधारा है
Oh, all will change.
सब कुछ बदल जाएगा।
They will be modest and yet beautiful.
वे लोग बहुत ही सुंदर बन जाएँगे, नवीन बन जाएँगे।
And when they go party, they won't party differently. They will be still modest.
और जब पार्टी में जाते हैं, वहाँ भी सभ्य बने रहेंगे।
Number four, verse four. I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears.
मैं यहोवा के पास गया, तब उसने मेरी सुन ली और मुझे पूरी रीति से निर्भय किया।
Now, now, because your walk, your lifestyle, all right. And now when you seek the Lord, oh my God, he heard you. He heard you.
और जब आपका जीवन बदल गया, चाल चलन बदल गया, तो परमेश्वर को पुकारने पर वह तुम्हारी सुनता है
And he delivered you from all your fears. His perfect love began to come inside to cast away that fear.
और तुम्हें उसने सब प्रकार के भय से छुड़ाया है और उसका जो सिद्ध प्रेम है वह तुम्हारे अंदर आया और तुम्हें पूरी तरह बदल डाला।
Only perfect love can cast away that fear.
यह सिद्ध प्रेम तुम्हारे अंदर के भय को दूर कर सकता है।
Do you understand? Not by works, not by might, but by His Spirit. His perfect love will come upon you to deliver you from that fear.
किसी काम के द्वारा नहीं, सामर्थ्य के द्वारा नहीं, पवित्र आत्मा के द्वारा उसका जो सिद्ध प्रेम है तुम्हारे अंदर आएगा और आपको बदल डालेगा।
That is why we must magnify the Lord together as a family with to His name, exalt His name.
इसलिए हमें एक परिवार होकर एक घराने के रूप में परमेश्वर के नाम की महिमा करनी चाहिए।
You understand? Now, number one, B, yeah, B, yeah, don't forget, number one, B. Faith and fear are expectations.
विश्वास और भय दोनों की उम्मीद की जा सकती है।
They are expectations.
ये दोनों की उम्मीद की जा सकती है।
So, faith expects the best.
विश्वास उत्तम बातों की उम्मीद करता है।
That is why when you first receive Jesus Christ as the Lord and Savior, you receive Him by faith.
इसलिए जब यीशु को सबसे पहले अपने जीवन में स्वीकार करते हो तो आप विश्वास के साथ करते हो।
When you receive Jesus by faith, you expect the best. You know what? Your sins has been forgiven. You have been washed by the blood. You have been redeemed by the blood of the Lamb. Now you become sons and daughters of the Lord Jesus Christ.
जब यीशु को स्वीकार करते हो विश्वास से, तो अच्छी बातें, उत्तम बातों की उम्मीद करते हो। आपके पाप धुल जाते हैं लहू से, आप बिल्कुल शुद्ध हो जाते हो। परमेश्वर जो परम प्रधान है उसकी बेटी बेटियाँ बन जाते हो और हम उसके द्वारा निर्माण किए जाते हैं परमेश्वर के वचन के द्वारा।
And we are equipped by Him through the Word of God. And you know, through the Word of God, that you learn that you can be filled with the Holy Spirit, that you can speak with other tongues. It's only because of the Word that revealed to us.
परमेश्वर का वचन जो प्रकट हुआ है उसके द्वारा ही हम पवित्र आत्मा से भर जाते हैं, सामर्थ्य से भर जाते हैं, अन्य भाषा बोल सकते हैं।
And faith increase. And the same faith that you use to receive the Holy Spirit also
और उसी विश्वास का उपयोग करके हम पवित्र आत्मा के सामर्थ्य के लिए भी दुआ करते हैं,
to speak in tongues. Because God said, I want to give you a gift.
क्योंकि परमेश्वर ने कहा कि मैं तुमको एक वरदान देना चाहता हूं, लेकिन
But you got to desire it first.
तुम्हारे अंदर उसके लिए चाहत होनी चाहिए।
So you must have a heart to desire Him more, a heart to desire His gifts, Him and His gifts.
परमेश्वर और उसके वरदान की आपको बहुत ज्यादा चाहत होनी चाहिए,
Because those gifts come from Him.
क्योंकि उसके वरदान उसके पास से ही आते हैं।
You understand? Ah. So fear expects the worst.
भय बहुत बुरी बातों की उम्मीद करता है।
Fear expects the worst.
भय बुरी बातों की उम्मीद करता है।
Ah, if your mind run away and then you think, ah, for what? I can learn from other place also.
आप सोचते हो कि आपका मन यदि यहाँ भटक जाता है तो कहीं और से भी हम सीख सकते हैं।
Slowly, you know. When the moment you open a door, slowly fear creeps in.
यदि आप द्वार खोलोगे तो भय आपके अंदर आ जाएगा।
Like the widow uh, the, the, at Zerah, Zarephath.
ज़ारिफात में जो विधवा थी उस प्रकार
The Bible says that I have commanded a widow to provide for you.
Bible में लिखा है कि मैंने एक विधवा को आज्ञा दी है कि तुमको खिलाए।
And then Elijah was walking.
एलिय्याह चलता जाता है
Hey, you see an old lady.
और देखता है एक स्त्री को,
Can you give me a glass of water?
मुझे पानी दे सकते हो कृपया?
And she went, so, so, you know, the custom down there, people are very open, very friendly. They all they went to get the water. Hey, by the way, make me a piece of bread.
और जब उसके लिए पानी लेने जाती है तो कहते कि मुझे एक रोटी भी लेकर आना।
Oh, she stopped. She turned around and said, Hey, man, what are you trying to talk to me?
वो रुक जाती है और मुड़कर कहती है, अरे तुम मुझसे क्या कहना चाहते हो?
Here am I having one little bit for me to cook for my son and me eat and die.
यहाँ मेरे पास थोड़ा सा आटा और तेल है कि मैं और मेरा बेटा रोटी बनाकर खा लें और मर जाएं।
Firstly, she's not a Christian.
सबसे पहली बात है कि वो क्रिश्चियन नहीं थी।
Secondly, God commanded her.
दूसरी बात है कि परमेश्वर ने उसको आज्ञा दी थी।
But thirdly, fear already gripped her.
तीसरी बात है कि भय पहले से उसको जकड़ लिया था।
Hello?
Fear already creeper. That is why Elijah said, Be of good courage, do not fear, do as I say.
इसलिए एलिय्याह कहता है, हिम्मत मत हारो, जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही तुम करो।
क्या तो अद्भुत परमेश्वर का वचन है। हम विश्वास करते हैं कि पवित्र आत्मा के द्वारा आपको वचन स्पष्ट रीति से समझ आया होगा। एंड अगर आप इस सेविकिया से आशीषित हुए हैं और आप आशीष का कारण बनना चाहते हैं तो कृपया आपका दान अर्पण को इस अकाउंट पर जो स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है उस पर भेज सकते हैं। यदि आपके पास परमेश्वर का वचन को सुनने के बाद एक गवाही है या टिप्पणी है तो कृपया हमें ईमेल भेजिए। यदि आपको कोई भी प्रार्थना विषय है तो कांटेक्ट नंबर पर हमें संपर्क जरूर करिए। अगले सप्ताह इस सुसमाचार के कार्यक्रम चुनाव आपका है देखना न भूलिए। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर यीशु मसीह के अनुग्रह हम सब पर बनी रहे। आमीन।